नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पैरों के अंगूठे में काला धागा बांधने से ये बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। महिलाओं के लिए ये वरदान साबित होता है। जी हाँ, नाभि खिसकना या धरन जाना आयुर्वेद और प्राकृतिक उपचार पद्धति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। नाभि को मानव शरीर का केंद्र माना जाता है। नाभि स्थान से शरीर की बहत्तर हजार नाड़ियों से जुड़ी होती है। यदि नाभि अपने स्थान से खिसक जाती है तो शरीर में कई प्रकार की समस्याएं पैदा हो जाती हैं। ये समस्या किसी भी प्रकार से दवा लेने से ठीक नहीं होती है। इसका इलाज नाभि को पुनः अपने स्थान पर लाने से ही होता है। आधुनिक चिकित्सा पद्धति में इसे नहीं माना जाता है, परंतु आज भी इस पद्धति से हजारों लोग ठीक होकर लाभ प्राप्त कर रहे हैं। नाभि का अपने स्थान से खिसक जाने को नाभि हटना, धरण जाना, गोला खिसकना, पिचोटी खिसकना, नाभि पलटना या नाभि चढ़ना इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। नाभि खिसकने के कारण पेट दर्द, कब्ज, दस्त, अपच इत्यादि होने लगते हैं। यदि नाभि का उपचार न किया जाए तो शरीर में कई प्रकार की अन्य परेशानियां पैदा हो सकती हैं, जैसे दांत, बाल, आंखें प्रभावित हो सकते हैं, मानसिक समस्या पैदा हो सकती है, डिप्रेशन हो सकता है। अतः नाभि का पुनः अपने स्थान पर आना आवश्यक होता है। आधुनिक जीवन में खान पान, आहार विहार, भागम भाग की टेंशन भरी जिंदगी, ऐसे में हाथ पांव में किसी प्रकार का झटका लग जाए या फिर चढ़ते उतरते चलते समय ढीला पांव पड़ने से नाभि में स्थित समान वायु चक्र अपने स्थान से दाएं बाएं या ऊपर नीचे सरक जाता है, तो इसे नाभि का टलना कहा जाता है। आजकल आधुनिक जीवन शैली इस प्रकार की है कि भाग दौड़ के साथ साथ तनाव दबाव भरे प्रतिस्पर्धापूर्ण वातावरण में काम करते रहने से व्यक्ति का नाभि चक्र निरंतर क्षुब्ध बना रहता है। इससे नाभि अव्यवस्थित हो जाती है और परिणाम में ये होता है कि पेट दर्द, पेचिश, पतले दस्त, पेट आम जाना, पेट फूलना, अरुचि, हरारत इत्यादि होता है। और जहाँ तक इसे अपने नियत स्थान पर पुनः स्थापित नहीं कर दिया जाए, रोगी का आराम नहीं होता है और लापरवाही करने पर यह हमेशा के लिए अपनी जगह बना लेता है। वैसे नाभि पुरुषों में बाईं तरफ और स्त्रियों में दाईं ओर टला करती है। योग में नाड़ियों की संख्या बहत्तर हजार से ज़्यादा बताई गई है और इसका मूल उद्गम स्रोत नाभि स्थान है। कई बार नाभि के टल जाने पर भी कब्ज की शिकायत हो जाती है और जब तक नाभि टली है तब तक कब्ज ठीक नहीं हो सकता है। अतः इसके लिए हमें सबसे पहले अपनी नाभि की जांच करवा लेनी चाहिए। अगर नाभि स्पंदन केंद्र से खिसक गई है तो उसे नाभि टलना कहते हैं। इसके सही जगह में आते ही कब्ज की परेशानी दूर हो जाती है। नाभि में लंबे समय तक अव्यवस्था चलती रहती है तो उदर विकार के अलावा व्यक्ति के दांतों, नेत्रों एवं बालों के स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है और दांतों की स्वाभाविक चमक कम होने लगती है तथा यदा कदा दांतों में पीड़ा होने लगती है और नेत्रों की सुंदरता एवं ज्योति क्षीण होने लगती है। बाल असमय सफ़ेद होने लगते हैं। आलस्य, थकान, चिड़चिड़ाहट, काम में मन न लगना, दुश्चिंता, निराशा, अकारण भय जैसी नकारात्मक प्रवृत्तियों की उपस्थिति नाभि चक्र की अव्यवस्था की उपज होती है। नाभि स्पंदन से रोग की पहचान का उल्लेख हमें हमारे आयुर्वेद एवं प्राकृतिक उपचार चिकित्सा पद्धतियों में मिल जाता है, परंतु इसे दुर्भाग्य ही कहना चाहिए कि हम हमारी अमूल्य धरोहर को न संभाल सके हैं। यदि नाभि का स्पंदन ऊपर की तरफ चल रहा है यानी छाती की तरफ, तो अग्नाशय खराब होने लगता है। इससे फेफड़ों पर गलत प्रभाव होता है और मधुमेह, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियां होने लगती हैं। नाभि खिसकने के कारणों को जान लीजिए। यदि पीठ की मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं तो नाभि खिसकने की समस्या ज़्यादा होती है। दैनिक जीवन के कार्य करते समय शरीर का संतुलन सही नहीं रह पाने के कारण नाभि खिसक सकती है। इसके अलावा शरीर की मांसपेशियों पर एक तरफ अधिक भार पड़ने से भी धरण चली जाती है, गोला सरक जाता है। पेट पर बाहरी या अंदरूनी दबाव नाभि टलने का कारण हो सकता है। सामान्य कारण कुछ इस प्रकार से हैं। सावधानी से दाएं या बाएं झुकना, संतुलित हुए बिना अचानक एक हाथ से वजन उठाना, चलते हुए अचानक ऊंची नीची जगह पर पैर पड़ना, खेलते समय गलत तरीके से उछलना, तेजी से सीढ़ी चढ़ना या उतरना, ऊंचाई से छलांग लगाना, पेट में अधिक गैस बनना, पेट में किसी प्रकार की चोट लगना, स्कूटर या मोटरसाइकिल चलाते समय झटका लगना, गर्भावस्था में पेट पर आंतरिक दबाव पड़ना, तनाव, बचपन से किसी कारण से नाभि खिसकी हुई हो। नाभि खिसकने की जांच कैसे करें? नाभि टलने या खिसकने का पता लगाने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। इनको जानकर आप भी नाभि खिसकने या धरण को हो जाने का पता कर सकते हैं। थोड़े से अनुभव के बाद तुरंत पता चल जाता है। अधिकतर पुरुष की नाभि बाईं तरफ तथा स्त्रियों की नाभि दाईं तरफ खिसकती है। नाभि के खिसकने का पता करने की विधि कुछ इस प्रकार से है, आइए जान लेते हैं। सीधे खड़े हो जाएं, दोनों पैर पास में सीधे रखें, अपने दोनों हाथ सीधे करें, हथेलियां खुली रखकर इस तरह समानांतर रखें कि दोनों छोटी उंगलियां पास में रहें। हथेली की रेखा मिलाते हुए छोटे उंगली की लंबाई चेक करें। यदि छोटे उंगलियों की लंबाई में फ़र्क नज़र आता है यानी कनिष्ठ का उंगली छोटी बड़ी नज़र आती है तो नाभि खिसकी हुई है, इस बात को आप पहचान जाएँ। दूसरा, पुरुष की नाभि चेक करने के लिए एक धागे से उसकी नाभि और एक छाती के केंद्रक के बीच की दूरी नापें। अब नाभि से दूसरी छाती के केंद्रक की दूरी नापें। यदि नाप अलग अलग आती है तो नाभि खिसकी हुई है, ये जान जाएँ आप। तीसरा, सुबह खाली पेट चटाई पर पीठ के बल लेट जाएँ, हाथ और पैर सीधे रखें, हथेलियाँ ज़मीन की तरफ़ रखें। अब अंगूठे से नाभि पर हल्का दबाव डालकर स्पंदन चेक करें। यदि स्पंदन नाभि पर महसूस होता है तो नाभि सही है। यदि स्पंदन नाभि के स्थान पर न होकर नाभि से ऊपर, नीचे, दाएँ या बाएँ महसूस होता है तो नाभि अपने स्थान से खिसकी हुई है। जिस प्रकार से कलाई पर अंगूठे के नीचे नाड़ी देखने पर स्पंदन महसूस होता है, इसी प्रकार का स्पंदन नाभि पर महसूस होता है। सीधे पीठ के बल लेट जाएँ, दोनों पैर पास में लाएँ। यदि पैर के अंगूठे ऊपर नीचे दिखाई दें तो नाभि अपने स्थान से हटी हुई है, ये ध्यान रखें। नाभि खिसकने से नुकसान क्या होता है, अब ये जानते हैं। यदि नाभि नीचे की ओर खिसक गई है तो दस्त, अतिसार, पेचिश इत्यादि की समस्या हो जाती है। नाभि के ऊपर की तरफ़ खिसकने पर कब्ज रहने लगती है, गैस अधिक बनती है। इसके कारण लंबी अवधि में फेफड़ों की समस्या, अस्थमा, डायबिटीज़ इत्यादि बीमारियाँ हो सकती हैं। बाईं ओर खिसकने पर सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ इत्यादि की समस्या बार बार हो सकती है। दाईं तरफ़ खिसकने पर लीवर पर असर पड़ सकता है, एसिडिटी हो सकती है, अपच या आफरा हो सकता है। यदि नाभि अधिक गहराई में महसूस हो तो व्यक्ति कितना भी खाए शरीर कृशकाय ही बना रहता है। नाभि को ठीक करने के अब उपायों को जानते हैं। नाभि खिसके या गोल सरके हुए अधिक समय नहीं हुआ हो तो हम आपको जो तरीका बता रहे हैं इसको अपनाने से आप जल्दी ही वापस अपनी जगह पर नाभि को ला सकते हैं। यदि समय अधिक हो गया हो तो थोड़ा अधिक प्रयास करना पड़ता है। यदि नीचे हम जो आपको तरीका बता रहे हैं इन तरीकों से लाभ न हो तो किसी अनुभवी से नाभि सही करवानी चाहिए। कुछ लोग खुद का पेट तेल लगाकर मसल कर नाभि सही करने का प्रयास करते हैं, जो उचित तरीका नहीं है। पेट को मसलना नहीं चाहिए। यहाँ जो नाभि ठीक करने के लिए हम तरीका बता रहे हैं उनमें से अपने शारीरिक अवस्था के अनुसार नाभि को वापस अपनी जगह पर लाने के लिए आप प्रयास कर सकते हैं। पैर के अंगूठे में काला धागा बांधने से नाभि बार बार नहीं खिसकती है। इस उपाय से आपकी नाभि भविष्य में नहीं खिसकेगी। जिस हाथ की छोटी उंगली की लंबाई कम हो उस हाथ को सीधा करें, हथेली ऊपर की तरफ हो। अब हाथ को दूसरे हाथ से कोहनी के जोड़ के पास से पकड़ें। अब पहले वाले हाथ की मुट्ठी कसकर बंद करें। इस मुट्ठी से झटके से अपने इसी तरफ वाले कंधे पर मारने की कोशिश करें। कोहनी थोड़ी ऊंची रखें, ऐसा दस बार करें। अब उंगलियों की लंबाई फिर से चेक करें। लंबाई का फर्क मिट गया होगा, यानी नाभि अपने स्थान पर आ गई होगी। यदि ऐसा नहीं हुआ है तो एक बार फिर से यही क्रिया आप दोहरा सकते हैं। सुबह खाली पेट सीधे पीठ के बल चटाई या योगा मैट पर लेट जाएं। दोनों पैर पास में हों और सीधे हों।
साथ ही हाथ भी सीधे हों और कलाई ज़मीन की तरफ हो। अब धीरे धीरे दोनों पैर एक साथ ऊपर उठाएं, इन्हें लगभग 45 डिग्री तक ऊंचे करें, फिर धीरे धीरे नीचे ले आएं। इस तरह तीन बार करें, नाभि सही स्थान पर आ जाएगी। यह उत्तान पादासन कहलाता है। जी हाँ, सुबह खाली पेट योग मेट पर पीठ के बल सीधे लेट जाएं। अब एक पैर को मोड़ें और दोनों हाथों से पैरों को पकड़ लें, दूसरा पैर सीधा ही रखें। जिस प्रकार से शिशु अपने पैर को पकड़कर पैर का अंगूठा मुंह में डाल लेते हैं, उसी प्रकार से आप पैरों को पकड़कर अंगूठे को धीरे धीरे अपनी नाक की तरफ बढ़ाते हुए नाक से अड़ाने की कोशिश करें। सर को थोड़ा ऊपर उठा लें। अब धीरे धीरे पैर सीधा कर लें। यह एक योगासन है जिसे पदागुष्ठना सास्पसासन कहते हैं। इसी प्रकार दूसरे पैर से यही क्रिया करें। इस प्रकार दोनों पैरों से तीन तीन बार करें ये प्रक्रिया। फिर एक बार दोनों पैर एक साथ मोड़कर यह क्रिया दोहराएं। नाभि अपनी सही जगह पर आ जाएगी। यदि आपकी मांसपेशियां कमज़ोर हैं तो बार बार नाभि खिसक सकती है, गोला खिसक सकता है, अतः थोड़ा व्यायाम इत्यादि करके उन्हें मजबूत करें। लेटकर नाभि को दबाकर महसूस करें तो छोटी सी गेंद जैसी कोई चीज़ धड़कती हुई महसूस होती है। यदि ये धड़कन ठीक नाभि के नीचे हो तो सही मानी जाती है, यदि इधर उधर हो तो कब्ज दस्त की शिकायत होती है। नाभि हमारे शरीर की बहत्तर सौ नाड़ियों का संगम है, इसी कारण से सारा शरीर प्रभावित होता है। धरण ठीक करने के सैकड़ों तरीके सदियों से प्रभावी रूप में प्रचलित हैं, जिनमें से सबसे आसान तरीका बता रहा हूं मैं आपको, जो तुरंत परिणाम देता है। जी हाँ, धरण जांचने का तरीका ये है कि अपने दोनों हाथों की रेखाएं मिलाकर छोटी उंगली की लंबाई चेक करें। अंतर दिखने पर धरण की पुष्टि होती है। तब पीठ के बल लेट जाएं, दोनों पैरों को 90 डिग्री एंगल पर जोड़ें। आप देखेंगे कि एक पैर छोटा है, एक बड़ा है। ये टली हुई नाभि जांचने के तरीके हैं। पुष्टि होने पर इसे ठीक करने के लिए छोटे पैर की टांग को धीरे धीरे ऊपर उठाएं, छः सात आठ नौ इंच तक उठाएं, फिर धीरे धीरे ही नीचे रखकर लंबी लंबी सांसें लें। यही क्रिया दो बार और करें। ये क्रिया सुबह शाम खाली पेट करनी चाहिए। पैरों को फिर मिला करके देखें, दोनों अंगूठे बराबर दिखेंगे, यानी आपकी नाभि सही जगह पर बैठ गई है। फिर उठकर 20 ग्राम गुड़, 20 ग्राम सौंफ का बनाया गया चूरन फाँक लें। पानी से इससे पुरानी से पुरानी धरण आप खुद महीना दो महीना में ठीक कर सकते हैं। पेट को कभी भी मसलवाना नहीं चाहिए। सबसे पहले आप दोनों हथेलियों को आपस में मिलाएं और हथेली के बीच की रेखा मिलने के बाद जो उंगली छोटी हो, यानी कि बाएं हाथ की उंगली छोटी है, तो दाएं हाथ को कोहनी से ऊपर दाएँ हाथ से पकड़ लें। इसके बाद बाएँ हाथ की मुट्ठी को कसकर बंद कर लें। हाथ को झटके से कंधे की ओर लाएँ। आप ऐसा आठ से दस बार करें, इससे नाभि सेट हो जाएगी। इसके अलावा उतान पादासन, मत्स्यासन, धनुरासन एवं चक्रासन भी नाभि सेट करने में कारगर होते हैं। कमर के बल लेटकर पेट की मालिश भी की जा सकती है। इसके लिए सरसों का तेल लेकर पेट पर लगाएँ और नाभि स्पंदन जो ऊपर या साइड में सरक गया है उस पर अंगूठे से दबाव डालते हुए नाभि केंद्र में लाने का प्रयास करें। दो चम्मच पीसी हुई सौंफ गुड़ में मिला करके एक सप्ताह तक रोज खाने से नाभि का अपनी जगह से खिसकना रुक जाता है। मरीज को सीधा चित्त यानी कि सुला करके उसकी नाभि के चारों ओर सूखे आंवले का आटा बनाकर उसमें अदरक का रस मिलाकर बाँध दें एवं उसे दो घंटे चित्त ही सुलाकर रखें। आपके दिन में दो बार यह प्रयोग करने से नाभि अपने स्थान पर आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी वो जानकारी जिसके सहारे आप अपने नाभि को खिसक गई है तो पुनः अपने स्थान पर ला सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।